Hello friends, welcome to Unacademy UPSC। मैं नीरज पारिक स्वागत करता हूं आपको इंडिया के नंबर वन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे, जहां हम current affairs का बहुत ही special show daily morning seven A M पे कर रहे हैं। दोस्तों, हिंदी न्यूज़ का डीप एनालिसिस बहुत शानदार तरीके से आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूं। रूटीन अब मैं भी आ जाता हूं, आप भी आ जाते हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि अभी पूरा देश जो है वो कोरोना के इम्पैक्ट से काफ़ी मतलब परेशान है। पूरा देश, हम लड़ रहे हैं, जंग लड़ रहा है पूरा देश, और उसमें हम एक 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 इंसान जो है, एक एक कंट्री का हम एक एक निवासी सैनिक बन के अपने देश को सहयोग कर रहे हैं। सहयोग कैसे करना है? दूरी करके। हम इसी क्रम के अंदर आप लोगों को पता ही है कि क्लास हो रही है वर्क फ्रॉम होम, तो घर से क्लास मैं आप लोगों के लिए ले रहा हूँ। दोस्तों, आप लोग भी कॉपरेट करिए, क्लास को मैक्सिमम शेयर करिए, because show must go on. क्योंकि हम इतना एफर्ट आप लोगों के लिए ला रहे हैं, तो आप लोगों की ड्यूटी ये बनती है कि शेयर मैक्सिमम कर दीजिए, अपने साथियों तक पहुंचा दीजिए, फटाफट जुड़ जाइए। शो प्रीमियर हो रहा है आप लोगों के लिए, कंटेंट क्वालिटी सेम है और बहुत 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 अच्छे तरीके से हम क्लास को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो जो मेरे साथी क्लास में लगातार जुड़ रहे हैं, सभी को good morning, very good morning, very good morning. आप सभी लोगों के लिए बस मैं अभी यही प्रे करूंगा कि आप सभी लोग सेफ रहें, हेल्दी रहें और अपने साथ में खुद भी हेल्दी रहें और दूसरों को भी सेफ और हेल्दी रखें, because हमारा एक छोटा सा जो स्टेप है वो बहुत डेंट पहुंचा सकता है। तो मेरे साथियों, बहुत लंबी बात नहीं करूंगा। आप बिना कहे बिना कहे अब तो कम से कम एक मोरली अपने अंदर से आना चाहिए कि जो एफर्ट Unacademy UPSC आप लोगों के लिए कर रहा है, आप लोग भी पूरा पूरा सहयोग करें। तो उम्मीद करता हूं मेरे साथी सभी लोग सहयोग करेंगे और फटाफट शेयर कर दीजिए। Very good morning to all of you. बार बार अब कहने की नौबत नहीं आनी चाहिए। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं और इसी शुरुआत के साथ में हम जो है वो स्क्रीन से छोटे हो जाते हैं। आप लोग अब अपने कंटेंट को क्लास में देखिएगा। हम ये लीजिए साहब, साइज छोटी हो रही है। साइज छोटी होने का मतलब ये नहीं है कि हम कहीं जा रहे हैं, हम आप लोगों के बीच में ही हैं। कंटेंट आप लोगों के सामने आने वाला है और आपका जो कंटेंट है वो आप लोगों के सामने आ चुका है। लीजिए सर, पर्दा गिर चुका है और हम भी आप लोगों के सामने हैं। आप लोग बस अब कंटिन्यू क्लास लेते रहिए। Share, keep sharing, keep sharing, फटाफट शेयर करिए। देखिए, हिंदी समाचार विश्लेषण वाला जो प्रोग्राम है, हिंदी समाचार विश्लेषण प्रोग्राम आ चुका है आप लोगों के बीच में। कौन लेके आता है हिंदी समाचार विश्लेषण, आपको ये पता है, it's done by your Parekh sir, जो कि मैं हूं नीरज पारिक। तो पारिक सर आप लोग प्यार से बोलते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये सबसे स्पेशल चीज़, जो सबसे स्पेशल बात आप लोगों को बताने की है वो ये है कि जो Parekh ten dot U P S C at the rate Gmail dot com आप अभी देख रहे हैं, ये mail I D specially specially mail I D मैंने बनाई है मेरे UPSC के एस्पिरेंट के लिए। जो भी लोग किसी भी टाइप का कोई भी सवाल हो, आप लोगों की स्टडी को लेकर के, ठीक है, पढ़ना कैसे है सर, कोई दिक्कत आ रही है। इसके अलावा यदि आप स्ट्रैटेजी पे या स्पेशली जो बुक लिस्ट की बात यदि करें सर, कहाँ से पढ़ें, क्या पढ़ें, तो कुल मिलाकर के बात यह है कि UPSC यदि आप क्वालिफाई करना चाह रहे हैं, ias क्वालिफाई करना चाह रहे हैं और किसी भी तरीके की गाइडेंस की कमी है तो अब आपको डरना डरने की चिंता करने की बात नहीं है, because आप यहाँ पे मुझे सिंगल मेल ड्रॉप कर दीजिएगा, सब्जेक्ट लिखिएगा, पूरा डिटेल लिखिएगा, श्योरली मैं आप लोगों से बात करूंगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ में दोस्तों देखिए ये बाउंसी क्या चीज़ है, it is called Parekh ten. Parekh ten का मतलब ये है मेरे साथियों कि अनअकैडमी पर, अनअकैडमी पे आप जो भी सब्सक्रिप्शन लें, कोई भी सब्सक्रिप्शन, स्पेशली मैं UPSC की बात कर रहा हूँ, नेट, कोई भी जो आप जिसकी तैयारी कर रहे हो, उस सब्सक्रिप्शन लेने में आप कोड लगाइए पारिक टेन, आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा टेन परसेंट का, ठीक है। रेफरल कोड पारिक टेन याद रखिएगा। और किसी भी कोई भी क्वेरी आपको हो अपनी स्ट्रैटेजी को लेकर के, पढ़ाई को लेकर के, प्लस कोर्स को लेकर के कि सर सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो क्या डिफरेंस होता है, वो सारी बातें हम यहाँ पे आपको बताते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं, बहुत लंबा टाइम अब नहीं लेंगे। दिन की शुरुआत आप लोगों को पता ही है, हम एक बहुत शानदार शानदार मोटिवेशन मोटिवेशनल कोट के साथ में करते हैं। तो आज के लिए हमारे बीच में क्या मैसेज आया है, बहुत ही बढ़िया मैसेज है। जो खो गया है उसके लिए रोया नहीं करते, जो पा लिया है उसे खोया नहीं करते, यूं ही सितारे चमकते हैं, उनके उनके ही सितारे चमकते हैं जो मजबूरियों का रोना रोया नहीं करते। मेरे साथियों यहाँ पे बहुत सारे लोग होंगे, सोचेंगे सर हमारी इकोनॉमिक कंडीशन पुअर है, मेरा जो एकेडमिक बैकग्राउंड रहा है टेंथ ट्वेल्थ में मार्क्स बहुत पुअर आए हैं, मैं क्या ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकता हूँ, मेरे फादर नहीं है, मेरे मदर नहीं है, मैं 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 हैंड मैं दिव्यांग हूँ। तो बहुत सी बातें ऐसी आएंगी, सर मेरे को फैमिली सपोर्ट नहीं करती है, कोई बहाने काम नहीं करते। याद रखिएगा, सितारे किनके चमक रहे हैं, सितारे उन्हीं के चमक रहे हैं जो मजबूरियों का रोना नहीं रोया करते हैं। तो जो भी मेरे साथी हैं, be strong, be bold, be mature and be successful. Fine, thank you very much. पसंद आ रहा है तो क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और जो आपका कमेंट सेक्शन में, जो आपका जो अभी चैट बॉक्स में, प्लीज़ चैट बॉक्स को बहुत ज़्यादा भरिए मत, चैट बॉक्स में थंब करने की आवश्यकता नहीं है। आप डायरेक्ट जा कर के वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। फाइन, ये आपका छोटा सा कंट्रीब्यूशन है। सो वर्क एट होम है, आप स्टडी एट होम करिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब इन्फॉर्मेशन हमारे प्लस कोर्स की आपको दे देते हैं। अनअकैडमी पे आप लोगों को पता ही है कि बहुत कम दिन हमारी ias 2020 के बचे हैं और 2021, 2021, 22, 23 के जो भी हमारे एस्पिरेंट हैं उनका भी फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो चुका है। सो इंडियन हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर यदि आप मेरे साथ में पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों कुछ नहीं करना है, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लीजिए, कोड यूज़ कर लीजिएगा पारिक टेन, पारिक टेन पार लगा दे। फाइन, बस यही एक नारा है पारिक सर का, पारिक टेन लगाइए और आ जाइए। सबसे खास बात यह है कि यदि पारिक टेन कोड यूज़ करके आप आते हैं और मुझे इन्फॉर्म कर देंगे, दोस्तों ध्यान रखिएगा आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन में प्रॉपर गाइड बन करके मैं आपके साथ में रहूँगा फॉर your entire journey. तो हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की तैयारी शानदार तरीके से करेंगे। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और मेरे साथियों आ जाइए पारिक टेन कोड यूज़ करके। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, आगे बढ़ते हैं। अब टाइम शुरू हो चुका है हमारी न्यूज़ का, तो देखते हैं सबसे पहले कौन सी खबर आई है साहब। खबर एक आई है कि तीन ड्रग पार्क के लिए तीन हजार करोड़ मंजूर किए गए हैं। ड्रग का मतलब यहाँ पर बहुत से लोग सोच रहे होंगे हशीश, चरस, गांजा। नहीं भाई, ड्रग का मतलब होता है दवाई। ठीक है, तो बेसिकली दवा बनाने की पार्क बनेंगे। पार्क का मतलब है कि जहाँ पे बहुत सारी फैक्ट्रियाँ कंसर्न बिजनेस से रिलेटेड होती हैं, मतलब मेडिकल की से रिलेटेड जो बड़ी बड़ी कंपनियां वो लगेंगी, इनके लिए तीन हज़ार करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। देखिए खबर क्या कह रही है, केंद्र ने कैबिनेट मीटिंग में दवा उद्योग को राहत देने के लिए एक बड़ा फैसला लेते हुए पाँच सालों में तीन बल्क ड्रग पार्क बनाने का फैसला किया है। ठीक है साहब, बल्क ड्रग पार्क बनाने का फैसला किया था इन्होंने। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए तीन हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे। देखिए कोरोना संकट से उद्योग को तुरंत राहत देने वाला तो नहीं है, कोरोना, यह कोरोना संकट से उद्योग को तुरंत राहत देने वाला तो नहीं है, लेकिन सरकार इसके लिए रोड मैप पेश कर दिया है। इसका असर आने वाले समय में दिखना शुरू हो जाएगा। दोस्तों बात यह है कि है क्या, देखो इसके लिए राज्यों को अधिकतम एक हज़ार करोड़ की धनराशि सहायता के तौर पर मिलेगी और इन पार्कों में दवा उद्योग से जुड़े उपकरण भी होंगे। कुल मिलाकर के बात यह है कि पहले तो पार्क की थीम समझिए। बेसिकली बहुत बड़ा एरिया कवर कर लिया जाता है, जिसको ब्लॉक में डिवाइड कर दिया जाता है। उस ब्लॉक में अलग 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 जो लैंड होती है उसको ये आवंटित कर दिया जाता है और इसी ज़मीन के ऊपर अलग अलग फार्मिंग फार्मिस्ट कंपनियां जो होती हैं, ठीक है, फार्मास्यूटिकल कंपनियां होती हैं, वो अपनी अपनी फैक्ट्रियां स्टैब्लिश करती हैं और दवा बनाती है। बेसिकली जैसे मान लीजिए अभी कोरोना का इफेक्ट चल रहा है, तो कोरोना के टाइम के ऊपर यदि हमारे पास में बहुत बड़ा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट होता तो हम कन्फर्मली इसका डेवलपमेंट इसको कर पाते और इस बीमारी से निजात पा पाते। लेकिन बात यह है कि अभी फैसला हो ना हो, अभी हमारे को लाभ मिले नहीं मिले, लेकिन आने वाले टाइम के अंदर तीन ड्रग पार्क को मंजूरी दी गई है। कहाँ पे ये लिया जाएगा वो तय करना बाकी है। आगे कोई खबर आएगी तो आपको बताएंगे। देखिए इसी के अंदर नीचे लिखा हुआ है नए आयुष केंद्र खुलेंगे, पेज नंबर पंद्रह पे दी गई इंफॉर्मेशन है। तो सबसे पहले हमारे को देखना होगा कि ये आयुष क्या होता है। ठीक है, आयुष को समझना पड़ेगा, तो डिटेल में आगे बताते हैं आयुष है क्या। देखिए खबर क्या कह रही है, खबर क्लियर दिख रही होगी, लिखा है कि देश भर में बारह हजार पाँच सौ नए आयुष केंद्र खुलेंगे। दोस्तों आयुष देख लीजिए, ए why you S H, यहाँ पे एक दो तीन चार और पांच अलग अलग नाम है। ए जो है, ए यहाँ पे आता है किसके लिए, आयुर्वेद के लिए। वाई जो है ये आता है योग प्लस नेचुरोपैथी। नेचुरोपैथी का मतलब होता है प्राकृतिक चिकित्सा।
प्राकृतिक चिकित्सा। यू जो है ये आता है मेरे साथियों यूनानी पद्धति के लिए, चिकित्सा पद्धति है यूनानी चिकित्सा पद्धति। एक है सिद्धा और एच आता है होम्योपैथी के लिए। तो ये जो मतलब जिसको हम नॉन एलोपैथिक ट्रीटमेंट है उनको सबको शामिल कर लिया गया है। और इसके अंदर कितनी चीज़ें आ गई, आयुर्वेद आ गया, योगा एंड नेचुरोपैथी आ गया, इसके अलावा आपकी यूनानी सिद्धा एंड होम्योपैथी, इन सबको मिलाकर के एक मंत्रालय बनाया है आयुष मंत्रालय। ठीक है, देखिए हो क्या रहा है, पूरे देश में 12,500 आयुष स्वास्थ्य एवं आरोग्य केंद्र का गठन किया जाएगा। केंद्रीय कैबिनेट ने राष्ट्रीय आयुष मिशन में आयुष्मान भारत के आयुष स्वास्थ्य एवं स्वच्छता केंद्रों के तत्व को शामिल करने की मंजूरी दी है। दोस्तों याद रखिएगा, ये पूरी लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। आगे देखें, आ, सरकार का कहना है कि सस्ते उपचार के लिए वैश्विक स्वास्थ्य कवरेज को लक्ष्य हासिल करने के खातिर इससे ज़्यादा पहुंच हासिल हो सकेगी। प्रस्ताव में तीन हज़ार तीन सौ निन्यानवे पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए का खर्च बताया गया है, जिसमें केंद्र की हिस्सेदारी दो हज़ार दो सौ नौ पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए की और राज्यों की हिस्सेदारी एक हज़ार एक सौ नवासी पॉइंट सात सात करोड़ रुपए की रहेगी। ये पूरी डिटेल आप लोगों को देखनी होगी। बेसिकली फ़ायदा इसमें क्या होने वाला है, फ़ायदा सबसे बड़ी बात यह है कि देश की नई बुनियादी सुविधाओं के आने से सरकार मान रही है कि न सिर्फ सस्ती दवा दवाएं जो है वो सस्ती हो जाएंगी, बल्कि इसका एक्सपोर्ट भी बढ़ जाएगा। ठीक है, कुल मिला करके रेवेन्यू जनरेट करना भी इसका टारगेट है। और दूसरी बात, जो हमारी हेल्थ सेक्टर है तो हेल्थ सेक्टर को भी प्रमोट करने का टारगेट है। तो यहाँ पे मेन बात समझनी है कि ये जो आयुष होता है, आयुष का बेसिकली मतलब होता क्या है। आयुष की फुल फॉर्म आपको बता दी है। और आप एक काम कर सकते हैं, इसकी जो वेबसाइट है, इसकी वेबसाइट को जाके एक बार आप स्क्रॉल कर लें, वेबसाइट को चेक कर लें और वहां पर ये देख लें कि आयुष मंत्रालय को पहले किस नाम से जाना जाता था। ये आप लोगों के लिए होमवर्क हमने दे दिया है दोस्तों, जरूर चेक कीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जब हम थोड़ा सा रिसर्च करेंगे अपने एंड पे तो अपने को बहुत ज़्यादा इसको पढ़ने में लाभ होगा। आगे दोस्तों देखिए, एक खबर है कि प्रधानमंत्री जो है वो राम मंदिर का भूमि पूजन करेंगे, ये तय हो चुका है। एक खबर इससे रिलेटेड काफ़ी दिनों से आ रही थी, हमने कवर की नहीं थी, तो सोचा कि आज इसको थोड़ा कवर करके आपको बता दें। देखिए कि राम जन्मभूमि में विराजमान रामलला के मुख्य मंदिर के लिए भूमि पूजन 30 अप्रैल को होना तय हो गया है। इस भूमि पूजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मतलब आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत भी अयोध्या जाएंगे। अब इसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दे दी गई है। बात यह है कि जनता कर्फ्यू के कारण अनुष्ठान की तिथि बढ़ चुकी है। ठीक है, पहले एक दिन बढ़ा दी गई है, पहले 22 मार्च को होने वाला था जो है वो अनुष्ठान 23 मार्च को आरंभ होगा। और अयोध्या में राम नवमी मेला पर अघोषित प्रतिबंध लगा दिया गया है। देखिए, अयोध्या में आगामी 25 मार्च से शुरू होने वाले चैत्र राम नवमी मेला पर कोरोना के कोरोना कोविड 19 का प्रकोप का प्रभाव है।
जिला प्रशासन ने अयोध्या आने वाले श्रद्धालुओं के प्रवेश पर आगामी 2 अप्रैल तक के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। ठीक है, यह जानकारी जिलाधिकारी अनुज कुमार झा ने दी, पूरी डिटेल बता दी गई है। यहाँ पे मूल बात यह है कि खबर सिर्फ इतनी सी है कि राम मंदिर निर्माण कार्य जो है वो शुरू हो चुका है। 1992 के अंदर आप लोगों को पता है कि यहाँ पर बहुत मतलब तनावपूर्ण स्थितियां बन गई थी। तो इसको एक बार हमारे को माइंड में रखना है, क्योंकि ये केस इंडिया की हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा केस बना है, क्योंकि यहाँ पे जो जिस जो लड़ाई लड़ी गई है वो धार्मिक परिप्रेक्ष्य में भी लड़ी गई है, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में भी लड़ी गई है। लेकिन अल्टीमेटली जो राम मंदिर के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है, उस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद में अब भूमि पूजन यहाँ पर हो जाएगा। चलिए दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के दोस्तों एक इंपॉर्टेंट खबर मिली है मुझे कि कोविड नाइन्टीन मेरे को लगा कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पांच अनसुलझे सवाल यहाँ पे उठ रहे हैं। कोरोना वायरस ने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया है। वैज्ञानिक इसके टीके और दवा की खोज में दिन रात एक किए हुए हैं ताकि इसके प्रसार को रोका जा सके। लेकिन कौन से पांच सवाल हैं कि जो तनाव दे रहे हैं, जरा सोचिएगा। आप लोग भी इसको मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा। पहला है दोबारा संक्रमण। सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आपने एक बार इसका इलाज कर भी दिया तो इसके दोबारा संक्रमण की क्या संभावना है, क्या दोबारा व्यक्ति संक्रमित हो सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देख लीजिएगा। क्योंकि चीन के एक अध्ययन के मुताबिक अभी तक बंदर की एक खास प्रजाति ही इसके प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने में सफल हुई है। तो बात यह है कि मानव में इसकी प्रतिरोधक क्षमता यदि विकसित एक बार में नहीं हुई और यदि दोबारा व्यक्ति संक्रमित हो जाता है तो पहले बार यूज की गई दवाओं से भी पुरान नई आने वाली बीमारी कंट्रोल नहीं होती है। इसे दोबारा संक्रमित होने का खतरा बरकरार है। अगली बात हो रही है प्रतिरोधक क्षमता कब तक रहेगी। कहने का मतलब यदि इंसान की प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर लेता है तो सवाल यह है कि ये क्षमता कितने दिन तक बरकरार रहेगी। अभी तक की तो देखा गया है कि इस तरह के वायरस के प्रति प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा समय तक नहीं रहती है। यूनिवर्सिटी, एक यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक हैं स्टेनले परमैन ने कहा है कि जिन लोगों में बहुत एंटीबॉडीज होते हैं वो भी संक्रमित हो सकते हैं। आप एंटीजन और एंटीबॉडीज को देखिए, एंटीजन और एंटीबॉडीज, मेरे साथियों एक बार इसको थोड़ा सा चेक कीजिएगा, ये आपके लिए साइंस एंड टेक के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। एंटीजन और एंटीबॉडीज क्या होते हैं। इसके बाद में देखिए कि सार्स के मामले में बात सामने आई थी कि एक बार ठीक हुए शख्स के शरीर में पंद्रह साल तक की प्रतिरोधक क्षमता रहती है। वहीं मर्स के मामले में प्रतिरोधक क्षमता बहुत तेजी से कम होती नजर आई। अब तो कुल मिलाकर बात यह है कि मानव शरीर में कोरोना के प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो भी जाती है तो दीर्घकालिक होगी, अल्पकालिक। बातें सारी चिंताजनक हैं। फोकस एरिया देखिए, फोकस एरिया में क्या बोला गया है कि इंसान के शरीर के इस बात को तैयार करना है कि वह उस स्पाइक प्रोटीन को पहचाने और रोके जिसकी बदौलत वायरस इंसानी शरीर में पहुंच जाता है। डॉक्टरों को इसकी बहुत उम्मीद है। हालांकि डॉक्टरों का मकसद एक ऐसी दवा तैयार करना है जो वायरस को जुड़े अन्य किसी भी किस्म के प्रोटीन को पहचाने, उसे रोक ले। तो कहने का मतलब फोकस एरिया क्या होगा ये हमारे को तय करना है कि किस प्रोटीन को टारगेट करके हमारे को वायरस को कंट्रोल करना पड़ेगा।
अगला देखिए कितना समय लगेगा, समय के बारे में चिंता हो रही है साहब, कब कब हम कितने टाइम में टीका आएगा, वैक्सीन आएगी, क्योंकि दुनिया तो मौत के मुंह में हर दिन समा रही है। और अगला है टीका का प्रभाव कितना रहेगा, आपने टीका बना भी लिया, वैक्सीन बना भी लिया, तो इसका इफेक्ट कितना रहेगा। मेरे साथियों खबर इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मेंस में इसी टाइप के सवाल आते हैं जो बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन पे या आइडिया पे या हमारे परसेप्शन के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो यहाँ पे इसको डिटेल में समझने की कोशिश कीजिएगा। अगली खबर देखते हैं, अगली खबर क्या कह रही है दोस्तों। देखिए सिर्फ दुनिया में ग्यारह देश, केवल ऐसे देश बचे हैं जहां पर नहीं पहुंच पाया है कोरोना वायरस। अब पूरी कहानी देख लो, बहुत इंटरेस्टिंग है। जो यूएनओ है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ के आंकड़ों के अनुसार दुनिया भर में एक सौ सत्तानवे देशों को मान्यता मिली हुई है। मान्यता मतलब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया के अंदर एक सौ सत्तानवे यूनिट को नेशन माना है, कंट्री का दर्जा दिया है, अपना सदस्य का दर्जा दे चुका है। तो करंटली यूएनओ के मेंबर कितने हैं? एक सौ सत्तानवे, जैसा कि इस पेपर में लिखा हुआ है। इनमें अब तक एक सौ छियासी, वन एटी सिक्स कंट्रीज में कोरोना का संक्रमण पहुंच चुका है। कोरोना को लेकर वर्ल्डोमीटर्स डॉट इन्फो वेबसाइट पर ताजा आंकड़े दुनिया भर में उपलब्ध करा दिए गए हैं। वेबसाइट शनिवार देर रात तक अपडेट आंकड़े बताते हैं कि कोरोना वायरस ने दुनिया के एक सौ छियासी देशों को अपनी चपेट में ले लिया है और देखा जाता है कि अब सिर्फ ग्यारह देश ऐसे हैं जहां तक नहीं पहुंचा। अब कहां के देश हैं साहब, देखिए, देखो छोटे देश जो हैं वो बड़े सुरक्षित देश दिखे हैं। दुनिया के देश अब तक अब भी बीमारी से बचे हुए हैं, उनमें से ज्यादातर बेहद छोटे और वैश्विक रूप से कटे हुए हैं। इनमें से कई देशों के नाम ऐसे जिन्होंने आम भारतीयों ने शायद सुना ही नहीं होगा और मुझे नहीं लगता कि हम में से भी बहुत लोगों ने इनके नाम सुने होंगे। Palau, Tuvalu, Vanuatu, Timor Leste, Solomon Island, Sierra Leone, Samoa, Saint Vincent and Grenadines, Saint Kitts and Nevis जैसे छोटे देश अभी तक कोरोना वायरस नहीं पहुंच पाया है। तो दोस्तों ये बहुत छोटे छोटे द्वीपीय द्वीपीय देश हैं। मोस्ट इनमें से जो देश हैं वो प्रशांत के प्रशांत के तटीय इलाकों के छोटे छोटे देश हैं ये, कुछ इनमें कैरिबियन देश भी हैं। तो इन देशों को ध्यान रखना, छोटे देश जहाँ तक नहीं पहुंच पाए। बात यह है कि जैसे भारत के पड़ोसी देश नेपाल और भूटान में अभी तक सिर्फ एक ही मरीज सामने आया है। तो ये बात है कि दुनिया के अंदर टोटल यूएनओ की मान्यता वाले देश है एक सौ सत्तानवे, उनमें से एक सौ छियासी के अंदर ये कोरोना वायरस पहुंच चुका है। बड़ी खबर है ये। अगली खबर देखते हैं क्या कह रही है दोस्तों। देखिए सार्क के कोरोना इमरजेंसी फंड में बढ़ा योगदान। देखिए हुआ क्या है, मालदीव, भूटान, नेपाल से लेकर अफगानिस्तान तक ने तेईस लाख डॉलर की रकम जोड़ ली है। और अमेरिका के जो रक्षा मंत्री हैं वो कोरोना फंड के कायल हो चुके हैं। मतलब उन्होंने तारीफ की है कि बहुत गजब तरीके से इन्होंने, आप लोगों ने इसके ऊपर जो पैसा है वो बहुत अच्छा फंड इकट्ठा कर लिया है। अभी देखो हो क्या रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड नाइन्टीन रा, राहत आपदा कोष में सार्क देशों के योगदान की मुहिम रंग लाने, लाने लगी है। उन्होंने पिछले दिनों सार्क की बैठक के दौरान इमरजेंसी फंड की जरूरत बताते हुए इसके लिए एक करोड़ डॉलर देने का ऐलान किया था, भारत ने किया था। तब से अब तक मालदीव, भूटान, नेपाल से लेकर अफगानिस्तान ने यथाशक्ति फंड दिया है। इस इस तरह भारत की दी धनराशि के अलावा इस फंड में तेईस लाख डॉलर की रकम जुड़ गई है। ये बहुत बड़ी बात है। देखिए, यहाँ पे बात क्या समझनी है, ये पैसा फंड दिया गया वो सारी बातें समझ में आई, लेकिन जो एश, जो अपना एशियन सॉरी हमारा जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, स्पेशली सार्क कंट्रीज में तो लीडरशिप की भूमिका में भारत जो है, इंडिया जो है वो आने लगा। इसको इस नज़र से देखिए, क्योंकि भारत के लिए हुए एक इनिशिएटिव पे धीरे धीरे आकर के सारे देश साथ में होने लगे हैं। और अमेरिका के जब ये रक्षा मंत्री भारत के रक्षा मंत्री से बात करते हैं और उसकी तारीफ करते हैं, तो भारत की ये ग्लोबल लीडरशिप की एक ये पहचान बनती है। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आगे देखते हैं, देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि <clears throat> Maldives के विदेश मंत्री अब्दुल्ला राशिद अब्दुल्ला शाहिद ने कोरोना के खिलाफ युद्ध छेड़ने के सार्क देशों के कोविड नाइन्टीन आपदा राहत कोष में मालदीव दो लाख डॉलर का योगदान करेगा। इंपॉर्टेंट बात है, यहीं पे हुआ क्या है, नेपाल ने दस लाख डॉलर की बात कह दी है और भूटान ने एक लाख डॉलर देना स्वीकृत कर दिया। वहीं भारत ने एक करोड़ डॉलर देने की बात कही है। हम चेक कर लेते हैं, जी हाँ बिल्कुल एक करोड़ डॉलर की बात कही है। इंपॉर्टेंट खबर है, आगे आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जो हमारा बीआरओ है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ, सड़क सीमा सड़क संगठन ने उत्तरी सिक्किम के लिए तीस्ता नदी पर बना पुल खोल दिया है। आप सिक्किम की लोकेशन पहचानिए, सिक्किम की लोकेशन कुछ यहाँ पे आती है, सिक्किम वेस्ट बंगाल, मतलब इस तरफ आपके भूटान रह जाता है और वेस्ट बंगाल की बॉर्डर से टच करता है। देखिए सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने तीस्ता नदी पर 360 फीट लंबे बैली सस्पेंशन ब्रिज को यातायात के लिए खोल दिया। दोस्तों प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, सीधा क्वेश्चन बनेगा, बैली सस्पेंशन ब्रिज जो है वो किस नदी पर बनाया गया है, तो तीस्ता नदी पर बना है। स्टेट बोले तो सिक्किम, और बनाया किसने है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन सीमा सड़क संगठन ने। देखिए यह पुल जो है वो सिक्किम में चुंगथांग के समीप है, स्थान का नाम याद रखना है। और शनिवार को जारी विज्ञप्ति में इस आशय की जानकारी दी गई है। विज्ञप्ति में क्या कहा गया है कि उत्तरी सिक्किम में लाचेन के निवासियों को राहत देने के लिए सीमा सड़क संगठन ने शनिवार को चुंगथांग कस्बे के समीप मुशिनथांग में तीस्ता नदी पर बने 360 फीट लंबे बैली सस्पेंशन ब्रिज को यातायात के लिए खोल दिया है। दोस्तों पूरी तरह से बात आप लोगों को समझा दी गई है। अब आप लोगों को बात ये समझनी है कि ये जो बीआरओ है, बीआरओ को थोड़ा सर्च कीजिएगा, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई और किस किस तरीके काम करता है, बेसिक बात हम बता देते हैं। जो भारत की सीमाएं हैं या जो दुर्गम इलाके हैं, दुर्गम इलाकों में सड़क बनाने का काम मेनली ये काम सड़क बनाने का करते हैं, उनका मेन टारगेट होता है आर्मी के लिए, ठीक है, रक्षात्मक नजरिए से सड़कें बनाते हैं। लेकिन जो भी गांव या जो भी शहर किनारे पे हैं, मतलब जो हमारे सीमा के नज़दीक के हैं वहां पर भी सड़कें बनाने की जिम्मेदारी पीडब्ल्यूडी की नहीं होती है, वो जिम्मेदारी बीआरओ की होती है, क्योंकि इनकी कुशलता जो है वो सड़क निर्माण में या कंस्ट्रक्शन में बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा होती है। अगली खबर देखते हैं दोस्तों। देखिए, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वो देश का पहला प्राकृतिक स्लज शुद्धिकरण संयंत्र बनाने वाला है। ये खबर क्या कह रही है, खबर देखिए दोस्तों, अब तक जितने भी आपने ट्रीटमेंट प्लांट देखे हैं वो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, लेकिन ये इलेक्ट्रिसिटी से नहीं चलेगा। ये देखिए कैसे चलेगा। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी देश का पहला ऐसा faecal sludge treatment plant FSTP लगाएगा जो बिना बिजली के चलेगा। कैसे चलेगा साहब? देखिए, यूरोपियन तकनीक से बनने वाले इस संयंत्र में सेप्टिक टैंक से निकलने वाला स्लज विशेष तकनीक से पौधों से शुद्ध होगा। अलीगढ़ में गंदे पानी की सफाई और स्लज के शुद्धिकरण के लिए छह संयंत्र लगाए जाएंगे। स्मार्ट सिटी योजना के तहत पहला संयंत्र अभी लगाया जा रहा है। एएमयू को इंडो यूरोपियन यूनियन की ओर से शोध का कार्य मिला हुआ है और इसमें भारत की 10 और यूरोपियन देशों की 12 संस्थाएं शामिल हैं। ये संस्थाओं के नाम पूरे दे दिए गए हैं। अब देखिए कि इस परियोजना पर कितना खर्च होगा, 28 करोड़ रुपए का खर्च होने वाला है। देखिए आगे इसके अंदर होने वाला काम क्या है कि जो स्विंग तकनीक के तहत पौधे करेंगे स्लज शुद्ध। एएमयू में safeguarding water resources in India with green and sustainable technology में लगे से लगे संयंत्र इस तरह संयंत्र की तरह यह काम करेगा। स्लज शुद्ध करने के लिए विशेष प्रकार के 2 मीटर तक की ऊंचाई वाले पौधे 7 क्यारियों में लगाए जाएंगे। स्लज को इन्हीं क्यारियों से गुजारा जाएगा। इस तकनीक को फ्रेंच रीड बेड सिस्टम कहते हैं। दोस्तों याद कर लीजिएगा, फ्रेंच रीड बेड सिस्टम क्या होता है, और दूसरा जो टेक्निक का नाम दिया वो भी आपको इंपॉर्टेंट है। स्लज को सूखने के बाद खाद के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और 15,000 लीटर स्लज में 2,000 लीटर पानी निकलेगा, जिसे क्यारियों में ही डाला जाता रहेगा। यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहेगी। जरूरत क्यों है? क्योंकि देखिए सेप्टिक टैंक से निकलने वाला जो मलबा होता है वो अति उच्च अति संवेदनशील होता है, जो वातावरण के संपर्क में आते ही तेजी से क्रिया करता है। देखिए इसमें बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बीओडी, याद करिएगा एनवायरनमेंट के नजरिए से, इकोलॉजी के नजरिए से बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे सुमित सर आपको श्योर ये टॉपिक करवाएंगे। बायो, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जो होती है वो मात्रा 800 से 12,000 मिलीग्राम प्रति लीटर होता है, ठीक है। जबकि सिवर का जो बीओडी होता है वो 150 से 250 मिलीग्राम ही होता है। मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो बहुत घट जाती है, इसलिए उस पानी के अंदर जो वेजिटेशन है वो पनप नहीं पाती है। इस नाले में डालने पर नाले का पानी ही दूषित होता है, खेत में भी नहीं फेंक सकते हैं, इसलिए इसका शुद्धिकरण जरूरी होता है मेरे साथियों। तो ये पूरी डिटेल आप लोगों को बता दिया गया है। देखिए इस मलबे से जनित जो बीमारी है वो फीकल नाम का बैक्टीरिया होता है, ठीक है। किसान इसके संपर्क में आते बीमार हो जाते हैं और ये फूड चेन को भी प्रभावित करता है। तो ये जो टेक्निक है ये हमारे एनवायरनमेंट प्लस एग्रीकल्चर दोनों सेक्टर को बहुत अच्छे तरीके से हेल्प करने वाली है। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ये काम करने जा रही है। उम्मीद कर रहा हूं खबर समझ में आ गई होगी। दोस्तों देखिए ये खबर और बहुत जबरदस्त आई है। पहले आप लोगों को पता है एक बीटी बायो बीटी कॉटन के नाम से एक बहुत बड़ा बवाल हुआ था पहले। आप देखिए बीटी ब्रिंजल, बीटी बैंगन जो था वो आया था, बीटी कॉटन की बात हो रही है। तो एक अभी नए कपास की खेती को नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे कीट, क्या कोई नया शोध हुआ है? वैज्ञानिकों ने विकसित की कीट प्रतिरोधी किस्म ट्रांसजेनिक। तो याद रखना है ट्रांसजेनिक सीधा पूछेगा कि हालिया समय में ट्रांसजेनिक खबरों में रहा, इसका संबंध किससे है? तो कॉटन ये सीड है, हाइब्रिड कॉटन सीड है। देखिए औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R के वैज्ञानिकों ने टेक्टेरिया मैक्रोडोंटा फर्न जीन्स की मदद से कपास की एक कीट प्रतिरोधी ट्रांसजेनिक किस्म को विकसित किया है। यह किस्म सफेद मक्खी के हमले से कपास के फसल को बचाने में मददगार हो सकती है। खबर बहुत डिटेल हुई है, बात यह समझनी है कि हमारे लगभग लगभग कहें, देखिए पूरा का पूरा साउथ इंडिया आप ले लीजिए, तो यहां से शुरू करें तो कपास आपको लगभग लगभग सब जगह दिख जाएगा। Because कपास की खेती के लिए क्या चाहिए होता है, एक तो यहाँ पे खुला आसमान चाहिए होता है, ठीक है, पूरे साल खुली धूप चाहिए होती है, तो वो सारा का सारा क्लाइमेट जो है वो गुजरात, महाराष्ट्र, कुछ राजस्थान के हिस्सों में, कुछ साउथ के अंदर, क्योंकि काली मिट्टी की उपलब्धता भी है, आपको पता है प्रायद्वीपीय पठार है, दक्कन का पठार है, तो काली मिट्टी की उपलब्धता हो जाती है, तो इसकी खेती बहुत ज़्यादा होती है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि एक खाद्य फर्न टेक्टेरिया मैक्रोडोंटा की पत्ती में अर्क सफ़ेद मक्खी के विषाक्त पैदा करते हुए पाया गया है। इसी आधार पर अभी क्या करें, ट्रांसजेनिक प्रजातियों को विकसित कर दिया गया। ये प्रभावित कर देता है, मक्खियों का जीवन चक्र प्रभावित हो जाता है इससे। और शीर्ष दस विनाशकारी कीटों में शामिल है ये कीट। कौन सा? सफेद मक्खी जो है बहुत डेंजरस होती है, बहुत डेंजरस होती है, ठीक है। तो ये खबर आप लोगों को ध्यान में रखनी है मेरे साथियों, क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है आज लोगों को पता है कि आजकल न्यूज़ के अंदर ये जो कोविड नाइन्टीन या कोरोना से आगे पीछे बढ़कर के कोई बहुत ज़्यादा खास न्यूज़ दिख नहीं रही है, फिर भी जो काम की कुछ इन्फॉर्मेशन कंटेंट लगा है हम आपके लिए लाए हैं। तो दोस्तों अब बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करने वाली बातें हैं ही नहीं, क्योंकि जो अब आप लोगों का देखिए, या तो आप लोग ias 2020 की प्रिपरेशन कर रहे होंगे कंफर्मली, या इसके आगे की इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, तो जहां भी आप तैयारी कर रहे हैं वहीं से आपको स्टार्ट कर देना है अपनी प्रिपरेशन को। करंट अफेयर की कोई डेट नहीं होती है, ठीक है। आप सोचें कि सर यदि मैं 2021 के लिए, 22 के लिए प्रिपेयर कर रहा हूं तो आज का करंट अफेयर मुझे सीखना चाहिए कि बिल्कुल सीखना चाहिए, क्योंकि आज जो करंट अफेयर है वही स्टैटिक जीके होने वाला है, ठीक है। आज की तो इन्फॉर्मेशन आगे स्टैटिक जीके हो जाएगी। तो आज की करंट अफेयर के अंदर सर विशेष बातें यही थी। तो चलते चलते सूचना यही है कि इंडियन हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की जो क्लास आप हमारे पे अनअकैडमी यूट्यूब पे तो आप मेरे साथ पढ़ ही रहे हैं, बट थोड़ा और एक्स्ट्रा चाहते हैं, थोड़ा और उसमें क्वालिटी चाहते हैं, तो आप लोगों का स्वागत है अनअकैडमी पे। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए और बहुत सिंपल बात है, कोड आप लोगों को याद रखना है P A R double E K one zero, Pareek ten पार लगा देगा, पारिक टेन कोड याद रखना है, पारिक टेन। और यहाँ पे आपको क्या हो जाएगा, टेन परसेंट का तो डिस्काउंट मिल जाएगा, प्लस आप रेगुलरली मेरे गाइडेंस में अपनी प्रिपरेशन करते रहेंगे, ठीक है। It is done by me Neeraj Pareek. तो दोस्तों ये बात समझ में आ गई, प्रोमो कोड याद रखना है पारिक टेन का। अब इसका लाभ क्या होता है, बहुत सिंपल सा समझ लीजिए सर।
अभी 12 महीने की जो फीस है ना वो है चालीस हज़ार रुपये फाउंडेशन कोर्स की। फाउंडेशन कोर्स का मतलब समझो, फाउंडेशन कोर्स का मतलब है pre cum mains, G S plus C SAT plus S A, मतलब कंप्लीट प्री से लेके इंटरव्यू तक की सारी तैयारी ऑप्शनल सहित। पहली बात तो ये सर बहुत कम है, क्योंकि ऑफलाइन के अंदर तो ऑप्शनल के ही चालीस चालीस पचास पचास हज़ार रुपये फीस लग जाती है। यहाँ पे सब कुछ आपको चालीस में मिल रहा है। जब आप पारिक टेन यूज़ करोगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट करके कितने का हो जाएगा, छत्तीस हज़ार का। वहीं पे यदि आप चौबीस महीने का देखो तो नियम से कितना होना चाहिए, अस्सी हज़ार। अस्सी हज़ार नहीं है, फीस है केवल और केवल अड़तालीस हज़ार। आप ध्यान से देखो अनअकैडमी आपके लिए कितना बेहतर कर रहा है, फोर्टी एट थाउजेंड दो साल तक। मतलब आपको कई बार तो बच्चे क्या करते हैं, ऑफलाइन में कोचिंग कर लिए, फिर दोबारा जाते हैं, साहब हमको दोबारा पढ़ना है तो दोबारा फीस जमा कराओ। यहाँ पे अड़तालीस हज़ार, और वही पारिक टेन जो कि कोड आप लोगों को पता है, ये कोड यदि आप फिर यूज़ कर लेंगे तो आपके लिए कितना पड़ेगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। जरा गौर से देखिएगा, छत्तीस के हिसाब से तो नियम से तो होना चाहिए था सेवेंटी टू थाउजेंड, बट आपको कितने में पड़ रहा है, फोर्टी थ्री। तो यहाँ पे और यहाँ पे डिफरेंस कितना आ रहा है, लगभग सात हज़ार दो सौ रुपये का। ठीक है, इतना ही आ रहा है क्या, तैंतालीस छः और चार पाँच छः सात, हाँ क्योंकि मैथ थोड़ी सी वीक है। सात हज़ार दो सौ में आपको बारह महीने का और एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। तो बेटर है चौबीस महीने के सब्सक्रिप्शन लीजिए, सब कुछ पढ़ लीजिए, सब कुछ देख लीजिए। करना क्या है, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए। आप इंटरनेट के मतलब वेबसाइट पे भी जाके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, बट ईजी है कि इंस्टॉल करो ऐप, चूज your goal बोले तो क्या कर लेना है, UPSC सीएसई सेलेक्ट कर लो। जैसे सेलेक्ट करके आगे बढ़ोगे तो UPSC सीएसई यहाँ दिखेगा, तो या तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको प्लस नजर आ जाएगा, वरना यहाँ क्लिक करना, यहाँ पे दिखेगा फ्री क्लास, ऑल क्लास, एक दिखेगा प्लस, कहीं पे भी प्लस दिख जाए प्लस पे क्लिक करना तो ये स्क्रीन आ जाएगी। सिंपल सा साहब, करना क्या है, गेट सब्सक्रिप्शन, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक किया, अगली विंडो फिर ओपन है। अगली विंडो में टाइम पूछेगा कितने दिन पढ़ना चाहते हो, तो यार एक महीना, तीन महीना, छः महीना, ये बहुत महंगे पड़ जाते हैं। मतलब आप सोचो आठ हज़ार रुपये एक महीने का दोगे आप, कितना महंगा पड़ जाएगा। छः महीने के बत्तीस हज़ार रुपये दोगे, कोई मतलब नहीं। तीन महीने के बीस हज़ार, कोई मतलब नहीं। तो one month, three month, six month से बहुत महंगा है। हिट एंड ट्रायल करने वाला सीन हो तो ले लीजिएगा, हम सलाह नहीं करेंगे। इधर गो फॉर ट्वेल्व मंथ और बेस्ट is twenty four month. वही बात है, कितना रुपया है, चालीस हज़ार बारह महीने का, चौबीस महीने का अड़तालीस हज़ार। ठीक है, अब देखो चौबीस महीना सेलेक्ट यहाँ पे जब करोगे ना तो यहाँ पे दिख जाएगा सब्सक्रिप्शन ट्वेंटी फोर मंथ, सिंपल दिखेगा। तो यहाँ पे पारिक टेन टाइप कर देना, P A R double E K one zero दिख रहा है ना, टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और इसको क्या करोगे, अप्लाई करना फिर। तो जैसे ही अप्लाई करोगे ना मेरे साथियों, तो लिखा हुआ आएगा रेफरल कोड अप्लाइड, चेक करते रहना। ट्वेंटी फोर मंथ होना चाहिए, UPSC सीएसई होना चाहिए और यहाँ पारिक टेन ही होना चाहिए। ठीक है, रेफरल कोड अप्लाइड। आप देखो अड़तालीस हज़ार से घट के हो गया forty three thousand two hundred. Proceed to payment, payment करके आगे बढ़ जाइएगा। तो मेरे साथियों, आप लोगों को बार बार हम कॉल कर रहे हैं, यूट्यूब पे आप पढ़ते रहिए, बहुत शानदार क्लासेस हैं, कोई कमी नहीं है। बट वहाँ पे क्या होता है, एक तो आप लोगों को हमारे पास में हमारा पर्सनल सपोर्ट आप लोगों को मिल जाएगा, पर्सनल गाइडेंस आप लोगों को मिल जाएगा, वहाँ पे रेगुलर टेस्ट आपको मिल जाएंगे, स्पेशल टेस्ट मिल जाएंगे, बहुत बहुत कुछ एक्स्ट्रा होता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत से बच्चे जो अब तक यूट्यूब पे थे डेली कांटेक्ट करते हैं, सर हमको वो लेना है, प्लस प्लस के ऊपर आते हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। So it's a time to change your life, you also move there, क्योंकि 43,200 रुपीज़ में if you are getting everything, मतलब जीएस प्लस सी सेट, तो ये तो प्री का मामला हो गया, मेंस का जीएस का paper 1 plus paper 2 plus paper 3 plus paper 4, मतलब एथिक्स वगैरह सब हो गया, ठीक है। इसके बाद में ऑप्शनल, ऑप्शनल आपको सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर compulsory language Hindi plus English हो जाएगी, उसके बाद में इंटरव्यू की प्रिपरेशन हो जाएगी, प्लस टेस्ट भी हो जाएगा। और बाकी जानकारी parekh ten dot U P S C at the rate Gmail dot com पर उपलब्ध है। ये मेरा पर्सनल मेल आईडी है और स्पेशली देखिए मैंने UPSC के एस्पिरेंट के लिए ही बनाई है। तो मेरे साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा और ऐसे ही अब कोरोना को मात देनी है हम सभी को मिलकर के हम कोरोना को मात देंगे मेरे साथियों। और आप लोग जिस तरीके से पढ़ रहे हैं उसी तरीके से पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। और देखिए हम आपके साथ में फिर एक बार इंटरेक्शन करने के लिए आ चुके हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, दिल लगा के पढ़िएगा, दिल लगा के बढ़िएगा। अब मौका नहीं है, अब, अब, अभी नहीं तो कभी नहीं, ठीक है। If not now then when, and if not I then who. तो पढ़ना है, बढ़ना है और मस्त तैयारी करनी है। और याद रखिएगा, अनअकैडमी प्लस के ऊपर आ जाइए, सब्सक्रिप्शन लेकर के पारिक टेन कोड याद रखना है। और कोई भी हो इरादा, अनअकैडमी का एक ही नारा है, क्या है? Let's crack it. Bye bye, take care.